हम बिटकोईन करते रह गए और बाजी इसे नमश्कार दोस्तों वैलकम टो बिटकोईन एक्षपर्ट इंडिया बिटकोईन एक्षपर्ट इंडिया में आप सभी का स्वागत है फिर से एक बार आज हम बात करेंगे एक ऐसी currency के बारे में जो की 3 महीने पहले अगर मैं बात करूँ जनवरी में 10 डॉलर की होती थी और आज वो जो है 50 से 52 डॉलर पर trade कर रही है हम सर्फ bitcoin, bitcoin ही करते रह गए और bitcoin ऐसा होगा, bitcoin legal होगा या illegal होगा, bitcoin भी एक part है virtual currency का और इसके अलागा भी 700 currencies है 700 currencies में यह नहीं कहता, सभी अच्छी है लेकिन कुछ एक अच्छी currencies है जिन पे हमारा कभी ध्यान नहीं दिया क्योंकि सब कुछ जो हम कर रहें इंडिया में सर्फ bitcoin, bitcoin ही सुनने में आता है तो आज हम बात करेंगे number 2 currency की जिसका नाम है ethereum ethereum जो है अगर market capitalization और trade के साब से देखा जाए तो world की number 2 currency आती है bitcoin के बाद अगर हम कभी virtual currency की बात करते हैं तो वो ethereum है तो चलो दोस्तो इस पर हम बात करते हैं कि कैसे यह 10 dollar से जो है आज की date में 50-52 dollar हो गया और ethereum है क्या और हम इसमें कैसे buy sell कर सकते हैं और हम कैसे इसमें trade या इसकी mining कैसे कर सकते हैं तो वो सब चीज़े आज हम सीखेंगे तो चलो दोस्तो शुरू करते हैं लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको फिर से याद उला दूँ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको like कीजेगा अगर आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप इस चैनल को जरूर subscribe कीजे ताकि आपको ऐसी virtual currencies के बारे में regular update मिलते रहें और हो सकता है कोई ऐसी currency आपको शायद करोड़ पती बना दे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं जैसा कि आपने हमारी पुरानी वीडियो में देखा होगा coinmarketcap.com इसके हिसाप से अगर देखें जिसपे कि almost सारी cryptocurrencies जो genuine cryptocurrencies हैं वो listed हैं अगर उसमें बात करें तो number 2 की currency है Ethereum अगर आज मैं इसका rate देखता हूँ तो 50 dollar का है almost 4% बढ़ा हुआ है इसका rate तो आप सोच सकते हैं कि Bitcoin के बात करते हैं Bitcoin के बाद अगर हम बात करते हैं तो Ethereum का आता है इसका जो total supply है वो almost 9 crore के आसपस है तो अगर आप देख सकते हैं अगर Bitcoin के बाद हम बात करते हैं Ethereum की होती है चलो दोस्तों अब Ethereum की details जानते हैं कि जैसे कि आपको पता है Satoshi जी ने Bitcoin बनाया था बट उनकी identity नहीं पता लेकिन जो Ethereum बनाया है उसके बारे में हम जानते हैं और इसके बारे में हम आगे थोड़ा डिटेल में बात करेंगे अभी सिर्फ हम देखते हैं कि अगर आज बात करते हैं कि आल्मोस्ट तीन 332 रुपे का यह Ethereum मिलता है 50 डॉलर का तो current supply जो है इसकी 9 करोड के आसपस है और चलो देखते हैं अगर आप आप देखेंगे जो कि अगस्ट 7 2015 से लेके अप्रेल 18 2017 का है तो अगर इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो कहां यह शुरू हुआ था यह आल्मोस्ट एक डॉलर भी नहीं था और आज जो है पांच डॉलर का है अगर मैं दो साल के अंदर की बात करूं तो आप देख सक और कहां हां आज की डिट में देखेंगे तीन हजार रुपे की चीज़ है अगर हम इंडियन फाइनेंशल चीजों से कंपेर करेंगे तो यह वर्चुल करन्सी बहुत हाई रिटन देती हैं तो थोड़ा सा इसका अगर आप देखेंगे आज की डिट में 50 डॉलर का यह जो दिखा रहा है अपने पीक पर है आज की डेट के अंदर तो हम पिछले तीन महीने का इसका चेक करते हैं कि पिछले तीन महीने में इसकी क्या परफॉर्मेंस है जिसके लिए यह वीडियो बनाया गया जो नोटिस में आया अगर मैं देखूं तो आलमोस जनवरी 18-2017 से लेके तो ऐसा क्या हो गया तो कही ना कहीं बिटकोईन की वज़े से हम बहुत सारी चीज़े इंडिया में नहीं होगा लेकिन बहुत सारी वर्चुल करन्सी जो बिटकोईन को आउट फेम कर रही हैं अगर आप देखेंगे तो काफी अच्छा रिटन दे रही हैं तो अगर आप मिलता है कि Microsoft इसको बैक करता है तो Microsoft का भी इसमें काफी पैसा लगा हुआ है investment है और अगर future production की बात करूँ तो हो सकता है अगले एक दो साल के अंदर ये डेड़ सो से दो सो डॉलर भी हो बट एट प्रेजेंट हमारी research के हिसाब से हो सकता है 2017 end तक यह 100 डॉलर के आसपस trade करे तो आपको इसे request है अगर आप इस चीज को suggestion को लीजेगा बट आप अपनी खुद की research कीजेगा ताकि आपको इसका benefit मिले बट Ethereum की आपको मैं बताऊँ एक बात जो की बहुत interesting बात है हम और आप life में कुछ ना कुछ अचीव करना चाहते हैं बट Ethereum जिसने बनाया था आप वि magazine है उसके अंदर वो काम करता था तो उसने उसकी कमिया देखी और उसने उसमें क्या plus points हैं फायदे नुकसान सब देखे और एक white paper पे आप विकीपीडिया पर पढ़िएगा story एक white paper पे उसने पूरा का पूरा blueprint बनाया और एक investor के पास गया और investor ने उसका idea सुना समझा और आ Ethereum है क्या? Ethereum की website है ethereum.org जो की blockchain के जो application platform प्रवाइड करती है, blockchain technology के उपर based और वो कहने का in short मतलब है थोड़ा सा easy language ने समझाओं कि जैसे bitcoin है, bitcoin एक currency है जो की सिर्फ buy and sell के लिए use होती है तो Ethereum भी एक coin है जो buy and sell के लिए भी use होता है, trade भी होता है लेकिन साथ के साथ में वो आपको एक platform देता है कि जैसे मान लिजए उनके software के base पर आने कि technology application के base पर भी आप कोई और software build up कर सकते हैं, तो ये देता है, तो और इसमें जब सबसे अच्छी बात क्या है, ये currency की तरह तो है, मतलब आप इसको trade तो कर सकते हैं, लेकिन ये smart contracts भी कि इसके smart money, smart wallet भी है, मतलब इस company का खुद का wallet भी है, जो कि आप download कर सकते हो, android, phone पे भी, ios पे भी और अपने system पर भी है, दोस्तों जैसा कि मैंने पहले बताया था आपको कि bitcoin की तरह ये भी एक decentralized currency है, लेकिन अगर सिर्फ currency होती, तो इसकी क्या जूरत है, तो bitcoin ही काफी था लेकिन इसके अलावा भी, as a currency, decentralized currency के अलावा भी, ये एक platform देता है, और जिस concept को कहते है, smart contracts, तो ये smart contracts भी provide करता है, facilitate करता है, जिससे की तूसरे software बनाने वाली companies हैं, उनको एक platform देता है, जिसमें ये blockchain technology, जो secure technology है, उसका as a base, as a base, use कर सकते हैं, और उसके अलावा smart contracts होते के ह एक example लेते हैं, जैसे कि मुझे property की register करानी है, तो अगर मुझे property की register करानी है, तो मुझे restart के पास जाना पड़ेगा, time consuming होता है, काफी पैसा लगता है, बहुत सारी चीज़ों की formalities करनी पड़ती है, तो ultimately ये जो contract है, smart contract, ये जो है paperwork को खतम कर देता है, और मान लीजिए आप से कुछ चाहिए, और आपको मुझे चाहिए, तो हम direct property का exchange कर सकते हैं, ना इसमें कोई mediator की ज़रद, ना किसी चीज़ की ज़रद, तो ये facilitate करती है, जो ethereum technology है, इस चीज़ को करने में, ये सिर्फ property का example था, property के हलावा भी काफी सारे चीज़ों में हम use कर सकते हैं, बहुत सारी कंपनिया इसको, इसमें interest दिखा रही हैं, और इसका use कर रही है, बहुत सारी top companies भी हैं, जो इसको use कर रही है, तो जाल स्यादा कंपनिया, अगर ये smart contracts और जो अपने software develop करेंगे, इस software और इस platform के उपर, जो की सब से secure blockchain technology बे बना हुआ है, तो इसका ultimately demand बढ़ेग और अगर demand बढ़ेगी, तो हम सोच सकते हैं कि future Ethereum का भी bright होगा, तो ये भी एक reason है, और दूसरा बहुत सारे reasons है, time to time reasons, कुछ news आती है, तो price बढ़ जाते हैं, क्रिप्टो करंसी के, कई बार news negative आती है, तो down हो जाती है, बट ultimately long run के लिए देखें, तो 2 साल के अंदर ऐसी कौ गुना से 5 गुना का return दे भिया है, तो Ethereum को आप ignore नहीं कर सकते हैं, आज की date में हम बात करें, तो Bitcoin के बाद दूसरे number पे यही Ethereum आता है, दोस्तों आज हमने बात करी Ethereum क्या होता है, और next video आप हमारी देखिएगा, उसमें हम बताएंगे कि Ethereum में आप trade कैसे कर सकते हैं, और Ethereum की mining कैसे होती है, और आप भी इससे कैसे कमा सकते हैं, I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो इसको like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए, और जाय से आदा लोगों तक share कीजिए, क्योंकि अगर जाय से लोगों को पता चल जैसे आदा लोगों का जवाब देने की थैंक यू नमस्कार धन्यवाद